क्योंकि कूलाम का नियम एक बल के लिए है और बल एक सदिश राशि होती है तो अगर इसको हम सदिश रूप में लिखना चाहें, दिशा का भी ध्यान दें, उसके जो बिंदु हैं किन किन बिंदुओं पर आवेश रखे गए हैं उनकी स्थिति पर भी ध्यान दें, तो इस सूत्र को हम सदिश रूप में भी व्यक्त कर सकते हैं। जैसे दो सदिश होते हैं तो सदिशों के योग का ज्ञान इसमें ज़रूरी है। दो सदिश हमारे पास हैं जैसा कि चित्र में दिखाया गया है, इनको अगर जोड़ना है तो क्या करते हैं, पहले एक सदिश खींच लेते हैं, इस सदिश के हेड पर दूसरे सदिश की टेल रख देते हैं दिशा को बिना परिवर्तित किए। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर दो सदिश हमने ये आर वन are to ले रखे हैं, किसी बिंदु की स्थिति को व्यक्त कर रहे हैं, स्थिति सदिश। तो परिणामी कैसे होता है ये हमारे संज्ञान में होता है। एक बार फिर हमने इसको मेमोरी रिकॉल कर लिया। तो पहले की टेल को दूसरे की हेड से मिला देते हैं, तो इस तरीके से ये जो वेक्टर होगा आर वन और are to के परिणामी को व्यक्त करता है। तो R one plus R two, इसको हम संक्षेप में आर वन टू लिख लेते हैं। तो आर वन टू का अर्थ हुआ R one plus R two. तो इस तरीके से हमको एक परिणामी सदिश प्राप्त हो जाता है। तो अब कूलाम के नियम को हम इन्हीं सदिशों के रूप में अगर व्यक्त करना चाहें तो इस प्रकार से कह देंगे। एक बिंदु हमने यहाँ पर लिया है जिसके सापेक्ष बिंदु आवेशों Q1 और Q2 की स्थिति को हम दो सदिशों के द्वारा प्रकट करते हैं। Q1 का स्थिति सदिश है R1, Q2 का स्थिति सदिश है R2। तो अगर हम इस सदिश को अब देखें यहाँ पे, क्योंकि Q1 और Q2 की सापेक्ष स्थिति को यही सदिश व्यक्त कर रहा है, तो इसे अगर हम देखें तो ये देखते हैं किसको व्यक्त करता है। ये R2 minus are one को व्यक्त कर रहा है, ये वाला सदिश कैसे कर रहा है, हल्का सा अगर समझने में किसी को दिक्कत हो रही हो तो यूँ समझ सकते हैं। जैसे अगर ये सदिश R1 है, इधर को इसकी डायरेक्शन है, तो इसके विपरीत दिशा में हमको सदिश जो प्राप्त होगा वो होगा माइनस are one, यानी कि आर वन का विपरीत सदिश। तो अब अगर हम देखें ये एक सदिश खींचा गया है, इसके हेड पर दूसरा सदिश रखा गया है are to, तो पहले सदिश की टेल को दूसरे सदिश की हेड से मिलाते हुए ये सदिश है। इस तरीके से ये माइनस are one और are to के परिणामी को व्यक्त करता है, यानी कि ये R two minus R one को व्यक्त करता है। तो इसको अगर हम संक्षेप में लिखें तो are to one लिख देते हैं, R two minus R one. तो इस तरीके से एक नोटेशन ताकि लिखने में समय बचे, तो are to one का अर्थ होगा R two minus R one. तो ये एक दूसरे के सापेक्ष स्थिति को व्यक्त कर रहा है। अब अगर हम देखें यहाँ पे जो बल लग रहे थे उन बलों की स्थिति, एफ टू वन इस दिशा में लगेगा और एफ वन टू इस दिशा में लगेगा। तो इस हिसाब से अगर हम एफ टू वन की अब बात करें, इसको वेक्टर फॉर्म में सूत्र के साथ लिखें, तो इस वेक्टर ये विस्थापन इसमें एक दूसरे के सापेक्ष स्थिति को व्यक्त कर रहा है, तो ये जो सूत्र इसका होगा इस तरीके से हो जाएगा।
F two one is equal to one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R two one, ये वाला वेक्टर, इसका परिमाण are to one जिसका मान है R two minus R one, तो are to one का परिमाण into R two one cap, यानी कि इस वेक्टर की दिशा में स्थिति सदिश, सॉरी ये इकाई सदिश, तो इकाई सदिश का मान कितना होता है वो हम अभी फिर बाद में चर्चा करेंगे। तो इस तरीके से वेक्टर रूप में हम एफ टू वन को, यानी कि पहले आवेश के द्वारा दूसरे आवेश पर लगने वाले बल को इस प्रकार व्यक्त करेंगे। इसी तरीके से एफ वन टू हो जाएगा, F one two one upon four pi epsilon zero Q one Q two upon R one two. अब क्योंकि हम एफ वन टू की बात कर रहे हैं तो इसकी दिशा में जो वेक्टर हमको प्राप्त होगा आर वन टू इसको कहेंगे। तो जैसे कि पहले वाले केस में हुआ था, ये वेक्टर जो अगर दाहिनी ओर का vector R two minus R one को प्रकट कर रहा था, ये R one minus R two को व्यक्त करेगा। समझ सकते हैं आसानी से, ये वेक्टर दाहिनी ओर को है, अगर इसका विपरीत वेक्टर लें और यहाँ से शुरू करें तो माइनस are to में आर वन को जोड़ा है, तो minus R two plus R one, तो पहले की टेल यहाँ पर होगी। अब अगर इसको हम are to की जगह पर माइनस are to लेंगे तो उल्टा होगा, यहाँ पर टेल होगी, तो इसकी टेल को दूसरे की हेड से मिलाया गया है, तो वो माइनस are to और प्लस आर वन को व्यक्त करेगा या R one minus R two को व्यक्त करेगा। तो जैसा हमने नोटेशन वहाँ पर निर्धारित किया था, इसको आर वन टू अब कह देंगे। तो R one two F one two की दिशा में है, तो इस तरीके से एफ वन टू का मान हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R one two का स्क्वायर, यानी कि वेक्टर आर वन टू का परिमाण है ये, और वन टू की दिशा में आर वन टू की दिशा में इकाई सदिश, तो इस तरीके से हो जाएगा। अब अगर हम देखें यहाँ पे आर वन टू जो इकाई सदिशों की हमने बात करी, आर वन टू इस दिशा में इकाई सदिश है और are to one जो था दाहिनी ओर को था, तो एक दूसरे के विपरीत हैं। अब इकाई सदिशों के परिमाण तो बराबर होते हैं, इकाई यूनिट होती है, तो इनके दिशाएँ एक दूसरे के विपरीत हैं, तो इसको हम मैथमेटिकली ऐसे लिखेंगे R one two cap is equal to minus R two one cap. तो इसका अगर हम uh, उपयोग करें तो हमको एक चीज़ निकल के आती है सामने, F one two is equal to minus F two one. ये दोनों बल एक दूसरे के बराबर और विपरीत दिशाओं में होते हैं, यानी कि न्यूटन, ये सॉरी, ये कूलाम का नियम जो है, न्यूटन की गति के तीसरे नियम क्रिया प्रतिक्रिया नियम का भी पालन करता है। अब देखिए अगर इसको हम दूसरे टर्म्स में लिखना चाहें तो किसी भी वेक्टर का मान जो होता है आर, वो उसके परिमाण और उस वेक्टर की दिशा में यूनिट वेक्टर के गुणनफल के बराबर होता है। Vector R is equal to modulus of R into unit vector in direction of vector R. या इसको इस तरह से कह सकते हैं, इकाई सदिश जो होगा कितना हो जाएगा, वेक्टर आर बटा वेक्टर आर का परिमाण हो जाएगा। तो जो सूत्र थे एफ वन टू और एफ टू वन के वो इस प्रकार से हो जाएंगे। एफ वन टू का मान था one upon four pi epsilon zero Q one Q two upon R one two का square into R one two cap था। तो आर वन टू कैप को हम क्या लिख देंगे, R one two vector upon vector R one two का परिमाण। तो यहाँ तक तो सही है, केवल इसका मान अगर रख दें तो आर वन टू वेक्टर बटा आर वन टू का परिमाण, क्योंकि यहाँ पर दो घातें ऑलरेडी पहले थी, एक घात और हो जाएगी तो तीन घातें हो जाएंगी। तो इस तरीके से F one two is equal to ये जैसा हम देख रहे हैं, और बिल्कुल इसी प्रकार से एफ टू वन का मान इतना हो जाएगा one upon four pi epsilon zero Q one Q two बटा are to one की घात तीन into vector R two one सदिश। तो सदिश के पदों में कूलाम के नियम को हम इस प्रकार से व्यक्त कर सकते हैं। इस एपिसोड में इतना ही।